इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्क्राइब करें और बेल आइकन तपाएं बारलोफ बंगाल में आज बीज़पी की तरफ से मधिप्रदेश की मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान ने मोर्चा समभाला है और सुभे कालिघाट मंदर से पूजा करने के बाद जगतवलपूर से परिवर्तन यातरा की भी शुरुबात की और अभी यातरा साउथ हावडा के दानेश शे लेन पर खत्म होई है तस घंटे आज शिवराज हावडा में मौजूद रहे और उनके साथ साथ उनकी पूरी रत यातरा को हमारी समाता अर्चना सिंग ने कबर किया उन्होंने शिवराज सिंग चोहान से एक्स्लूसफ बात की चुनाव के नतीजों पर क्या है शिवराज की भविश्यमानी खास रपोर्ट में देखिया बद्रप्रदेश के मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान बीजेपी के कैमपेंड के लिए इस वक्त कोलकाता में मौजूद हैं सबसे पहले वो आये हैं यहां पर काली घाट में मा काली का आशिरवाद लेने के लिए कहते हैं शिवराज सिंग चोहान उसके बाद यहां से वो दक्षनेश्वर मंदिर जाएंगे आज उनके पूरे दिन का बेहत जैस्त कारिकरम है और ये तस्वीरे आप काली घाट मंदिर की देख रहे हैं जहां पर इस वक्त शिवराज सिंग चोहान पूजा अर्चुना कर रहे हैं जहां तक चुनाओ का सवाल है पश्चिम मंगाल में परिवर्तन की लहर चल रही है तियमसी की हिंसा विष्टाचार कट्मनी अत्याचार अन्याय और विसेशकर केंद की योजनाओं का लाव नहीं दिया तियमसी का तो नाम हो गया है तोडो मारो काटो रैली की गाडियां तोडी जा रही हैं इक उलकादा के पास 924 परगना में स्थित माकाली का मंदिर है दक्षणेश्वर काली मंदिर इसे कहते हैं इस मंदिर के स्थापना ठारा सो पच्पन में हुई जब एक रानी जो माकाली की बहुत भक्त थी वो यात्रा करने के लिए काशी जा रही थी उस दोरान एक रात पहले ही माकाली ने उन्हें सपने में दर्शन दिये और कहा कि इतनी दूर मत जाओ यहां गंगा के तट पर ही मेरी मूर्ते स्थापित करो मैं उसमें खुद विद्यमान होंगी और आशिरवात प्रदान करूंगी उसके बाद इस दक्षडेश्वर काली मंदर की स्थापना हुई जहां पर भक्त दूर दूर सा रहाते हैं और इस मंदर को रामकृष्न परम हंस और माशारदा से जुडाव की वज़े से भी जाना कहते हैं बंगाल में जिसे माकाली का आशिरवाद मिले उसे जनता का भी आशिरवाद मिलता है और प्रद्द प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चोहान यहां दर्शन के लिए इस वक्त आए हैं वो अपनी पार्टी के लिए आशिरवाद मांगने आए हैं ताकि जून की पार्टी जिसने 2016 में सिर्फ तीन सीट इस पश्चिम मंगाल में हासिल की थी वो अपनी सरकार बना पाएं लेकिन देखना होगा माकाली के आशिरवाद के साथ साथ क्या जनता का आशिरवाद मिल पाएगा मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चोहान दिए मंद्र प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चोहान पश्चिम मंगाल में हैं दक्षिनेश्वर मंद्री में दर्शन करने के बाद वो जगत बल्लपूर पहुचे हैं यहां वो बंच पर मौजूद हैं उनके साथ टीमसी से बीजेपी में शामिल हुई वैशाली डालमिया भी यहां पर है जेगत बल्लपूर हावडा में पढ़ता है हावडा जो टीमसी का गड़ है और जेगत बल्लपूर की विधान सवा सीट भी 2000 से ही टीमसी के पास है बीजेपी के लिए बड़ी चुनोती है टीमसी के इस गड़ में चुनोती वो कैसे लग शिव्राज सिंध्यों चाहते हैं जो लोगों के हैं मैं और चाहते हैं और यह रभ जाएगा लोगों के पीच जया गार कि उन्हेक चाहिए लग्खो शुनार बेया की शुरुवाज की है 20 को जेपी नडटा ने और यहांसे इस से इस रथ को को रवाना करेंगे शिवरा सिंग चौहान और इस पर्पत्र लेने के लिए वो पहुंचे हैं और इस वक्त वो मंच पर लोगों को संबोधित कर रहे हैं एक चीज़ बताईए यहां पर क्या बीजेपी जीत पाएगे क्योंकि यहां तो मंता दिदी हैं यह हमारा यहां पुरा बीजेपी जीतेगा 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 नरंदमोदी हमारा सरकर गरेगा सब बीजेपी क्या यहां पर जीत पाएगी ज़रू जीतेगी कौन आपको बोला है हम इधर में टीमसी का हावरा में गौर है लोगों को जाके एक ही बात बोलेंगे देखिए यह जो टीमसी सरकार है माती मानुस का नाम लेका आया था अभी मा को इलोग मार के रस्ता में फेक दिया है माती आज गए सदरोन मानुस है रोक्तेद्दा गोली बॉम बारुदेद्दा के रांगिये गाची मताब एनर्जी से दीदी से क्या नाराज गी है अरे उनुता शर्बोनाज कर दिया आज पोस्चिम मंगल को सर्बोनाज कर दिया पोस्चिम मंगल जुबा को नगली नहीं मिलते ही आपे सब चौप भज रहा है चौप दिदी का चौपशिल पर चल रहा है याँ का मोईला का कोई संवन नहीं है कर दो टिदी कियो याज कर दिदी कियो इस फुलार की अरुदी नहीं आखार्टन ओन सिर्टनाज कर दो और वो पहुची है यहाँ दूमजूर हावडा महत महतुपूर है बीजेपी के लिए हाडवा के बाली विधानसभा से वैशाली जालब्या प्रायक है जो टीमसी में थी टीमसी छोड़कर बीजेपी में आ गई है और वो इस परिवरतन यात्रा में शिवरासिंद चौहान के स हावडा उत्तर से लक्षमी रतन शुकला जो की टीमसी के विधायक है वो भी नाराज है हलाकि वो पार्टी में बने हुए है लेकिन मंत्री पाद उन्हों ने छोड़ दिया है इसलिए यह हावडा बेहत महत पूर्ण है बीजेपी के लिए और अब ये परिवरतन यात्रा बीजेपी की जिसको चला रहे है जिसके साथ निकले है शिवरा सिंग चोखान वो आगे बढ़ रही है शिवरा सिंग की परिवरतन रत यात्रा निकली है जगत वल्लपूर से और ये बेगरी पहुंची है अब यहां से धूला गोड़ी जाएगी और साउथ हावडा में इस यात्रा का समापन होगा हम इसी यात्रा में साथ चल रहे हैं आपको दिखा रहे हैं जगा जगा की तस्वीरें तो आईए अब इस यात्रा में हम भी बढ़ते हैं आगे शिवरा सिंग जी की परिवर्तन यात्रा इस वक्त पहुंच चुकी है जहां पर इसका समापन होना है साउथ हावडा वहाँ पर हम पहुंचे हैं सरे बताईए इतना लंबर आस्ता आपने तेय किया आप मद्रप्रदेश ते बंगाल आए हैं शिवर्तन की लहर लेकर आपको दिख रही है वो लहर जिसकी उमीद में आप आए हैं मैं 31 सालों से सारजनिक जीवन में सांसत विदाय किया मुख्मंत्री हूँ चौथी वार मुख्मंत्री हूँ जनता की आँखों में मैंने भारती जनता पार्टी के लिए जो प्रेम देखा है जो विस्वास देखा है मोदी जी के लिए मैं पूरे विस्वास के साथ यह क्या सकता हूँ कि भारती जनता पार्टी सांदार वहुमत प्राप्त करेगी और भारती जंता पारडी की सरकार बनेगी लेकिन दीडी यहाँ पर कहती है बाहरी बना बंगाली कहते हैं बाहर के लोग बंगाल में राज नहीं करेंगे वो इसी बात का मुद्दा बना रही है बाहर का कौन राज कर रहा है बंगाल में हमारे बहुत लोग पुरिये नेता हैं और सरकार जो चलाएगा वो यहीं का हमारा नेता चलाएगा लेकिन दीदी तो बुखला ही हुए है इसलिए कुछ नहीं होता तो यह बाहर यह बाहर ही है अरे हम सब भारत माता ही के तो बेटा बेटी है मद्यप्रदेश पर जब चुनाव होता है तो बुख्यबंतरि शिवरा सिंग चौहान के नाम पर होता है लेकिन यहां पर कोई नाम नहीं है इसलिए शायद ये सवाल ज्यादा उठ रहे है देखिए मोदी जी पर भारती जंता पार्टी पर पूरे बंगाल को विस्वास है औ मुझे तो लगता वो जगते कब है वो सोई तो रहे हैं अब बंगाल में चुनाव हो रहे हैं वो कहीं और समधर में गोते लगा रहे हैं वो तो राजनीती की समझ ही नहीं है राजनीती की रूप से तो पर्मानेंटी सोई हुए हैं अब उनको यही पता नहीं था कि मच्छ कितनी सीटें बीजेपी को मिल पाएंगी आपका आपका अंकला अपकी बार 200 पार आपको बहुत बहुत शुब कामना है सर धन्यवाद आपको तो शिवरास सिंग चौहान जिनका कहना है कि उन्हें इस बार उमीद है कि 200 से ज्यादा सीटें बीजेपी जीतेगी और यहां पर पश्चिम मंगाल में अपनी सरकार बनाएगी कैमराबन शिशिर मंडल के साथ अर्शना सिंग इंडिया टीवी नमस्ते मैं हूं मिनाक्षी जोशी वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें गल आइकन तबाना ना भूले जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ